हाय गाइस, ये देवांग महेश्वरी दिस साइड। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उस सेक्टर के स्टॉक्स जो कि काफी टाइम से साइलेंट बैठे हैं और जहां मैक्सिमम लोग अभी पेपर स्टॉक्स के पीछे भाग रहे हैं या फर्टिलाइजर स्टॉक्स में एक्सटेंडेड प्राइसेस पे खरीद रहे हैं, वहां यहाँ स्टॉक में हो सकता है इस सेक्टर में काफी अच्छा आपको नेक्स्ट दो महीने में रिटर्न मिले। ये सेक्टर है steel सेक्टर। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, सबसे पहले हम चलते हैं और देखते हैं क्या हो रहा है steel सेक्टर में। तो मेटल इंडेक्स की बात करते हैं और उसके बाद मैं आपको चार एक ऐसे स्टॉक बताऊंगा इस सेक्टर से जो कि आपको आपके रडार में रखना चाहिए और उनमें अपॉर्चुनिटीज आपको ढूंढनी चाहिए मिड टर्म पर्सपेक्टिव से। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं क्या हो रहा है निफ्टी मेटल में। कोई भी अगर आपको सेक्टर देखना है तो उसका एक इंपॉर्टेंट चीज होती है कि आप पहले उस सेक्टर के इंडेक्स को देखो कि ओवरऑल इंडेक्स में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, क्या वो बुलिश है, क्या वो बेरिश है, क्या वो साइडवेज है, क्योंकि वो जैसा होगा 80% ऑफ द स्टॉक्स कहीं ना कहीं उसी को फॉलो करते रहेंगे। तो अभी हम अगर निफ्टी मेटल इंडेक्स को देखें सो यहाँ पे एक अच्छा क्लीन ब्रेकआउट देखने को मिला है इस पर्टिकुलर जोन से। उसके बाद इंडेक्स जो है वो अपना रन लेना स्टार्ट कर गया है, अराउंड सिक्स परसेंट का रन अभी यहाँ पे आ गया है। अगर हम ओवरऑल Metal Sector की बात करें तो एक पहले जो बड़ा रन आया था वो इस बॉटम से आया था, जहाँ पे हमें बहुत लंबा सा ब्रेकआउट मिला था और यहाँ से रन जो है वो नॉन स्टॉप चला था अराउंड यहाँ तक। ये था अराउंड 128% तक का रिटर्न। काफी सारी steel सेक्टर की कंपनीज तीन गुना, चार गुना, पांच गुना हो गई है। उसके बाद से जो ये ओवरऑल सेक्टर है ये एक साइडवेज मोमेंटम में चला गया, जहां पे कुछ नहीं स्टॉक ऊपर नीचे ऊपर नीचे वहीं के वहीं यही कहानी बार बार चलती रही और अब ऐसा लग रहा है कि ये यहाँ पे एक क्लीन ब्रेकआउट है। तो अब इसको आपको कैसे खेलना है इस सेक्टर के ऊपर, तो इसमें चार स्टॉक्स के बारे में हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो स्टॉक है वो है GPIL, Godavari power and Ispat limited. अगर हम कंपनी की बात करें तो कंपनी काफी अच्छा है, steel में कर रही है और ओवरऑल फंडामेंटल्स काफी सुधरे हैं पिछले डेढ़ दो साल में। काफी सारा डेट रिपेमेंट भी कंपनी ने करा है। कंपनी ने ओवरऑल अगर हम ट्रेंड की बात करें टेक्निकल साइड पे तो यहाँ पे एक लंबा ब्रेकआउट आया था और इस ब्रेकआउट से देखें तो स्टॉक ने काफी अच्छा ओवरऑल 385% तक का रन, 400% तक का रन बहुत ही शॉर्ट पीरियड में डिलीवर करा था। उसके बाद कंपनी एक साइडवेज कंसोलिडेशन में चले गई और अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं तो एक neat and clean cup and handle का ब्रेकआउट हमको इस करंट वीक में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो ये एक बुलिश ओवरऑल पैटर्न होता है। Volatility बहुत अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट हुई है। अगर आपको Volatility कॉन्ट्रैक्शन नहीं पता तो वही चीज होती है जो सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निकल Analysis के पॉइंट ऑफ व्यू से होती है। आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा और आई कार्ड में भी मिलेगा, तो वो आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे क्लीन ब्रेकआउट है। अगर हम वॉल्यूम्स की बात करें तो पिछले पाँच छह हफ्ते में काफी अच्छी वॉल्यूम्स हमको यहाँ देखने को मिली, एक अच्छा वॉल्यूम बिल्डअप, जबकि स्टॉक जो है वो साइडवेज साइड जा रहा था तो यहाँ पे प्राइस जो है वो टाइट होता गया और वॉल्यूम जो है वो अच्छी ओवरऑल बुलिश आती गई और फाइनली यहाँ पे हमको एक ब्रेकआउट मिलता है।
बात करें स्टॉक कहाँ तक जा सकता है तो आप खुद ही देख सकते हैं कि पिछली बार के रन अगर हम देखें तो 40-50 परसेंट तक का मूव यहाँ पर बोलना बहुत टफ नहीं है। अगर हम बात करें इसका ओवरऑल स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए तो अराउंड 350 लेवल्स के आसपास का स्टॉप लॉस होना चाहिए। इसलिए आप हो सकता है यहाँ पे थोड़ा ब्रेकआउट तो हो गया है, आप थोड़ा पुल बैक का वेट करें या आप कम क्वांटिटी के साथ खेलें, क्योंकि यहाँ पे एक जो स्टॉप लॉस है वो कंपेरेटिवली वाइड है। बात करते हैं अब दूसरे स्टॉक का Metal sector से, वो है वेलस्पन कॉर्प। वेलस्पन कॉर्प का अगर हम चार्ट को डीपली Analysis करें तो यहाँ पर एक बड़ा लंबा ब्रेकआउट जो है वो लगता है। यह भी आपके सामने जो है ये है मंथली चार्ट। अगर हम मंथली चार्ट में जाए तो यहाँ पर एक ब्रेकआउट ओवरऑल हमको दिख रहा है और इसको अगर आप पैटर्न्स के फॉर्म में अगर देखना चाहते हैं तो ये एक inverse head and shoulder pattern आप इसको बोल सकते हैं, जो कि ब्रेकआउट जोन के काफी पास में है। अगर ये ब्रेकआउट होता है तो ये बहुत ही पावरफुल ब्रेकआउट होगा, क्योंकि आप अगर यहाँ ध्यान से हम इसी ट्रेंड लाइन को पीछे भी करते हैं तो कभी ये सपोर्ट हुआ करता था 2010 में, जो यहाँ पर 2011 में रेजिस्टेंस की तरह भी एक्ट करा था। सो, काफी पावरफुल रेजिस्टेंस है जो कि ब्रेक हो रहा है। अगर ऐसा होता है तो हमको इजीली यहाँ से न्यू टाइम हाई जो कि 44% 45% रन है वो दिख सकता है आने वाले 3 4 5 महीने के अंदर ही। तो एक वेलस्पन कॉर्प ऐसा स्टॉक है जो आपको मिड टर्म पर्सपेक्टिव से अपने रडार में रखना चाहिए और काफी अच्छी ओवरऑल अपॉर्चुनिटी ये स्टॉक दे रहा है। अगर हम डेली पे जाए तो आपको ऐसा जरूर दिखेगा कि स्टॉक में एक रन रिसेंटली में 34% का आया और इसी वजह से मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि ये स्टॉक आप जाके कल ही खरीद ले। आपको यहाँ थोड़ा वेट करना है एक पुल बैक का, जहां पे ये 10-20 डे Moving Averages के आसपास आए और वहां पे आपको आपकी बेट खेलनी है, जिससे कि आपका जो रिस्क होगा वो बहुत ही कम होगा। तो अगर Analysis अच्छा लग रहा है तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके पहले हम जाए थर्ड स्टॉक पे, जो कि अगेन काफी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड और एक अच्छा पोटेंशियल रखता है। अगर आपने अभी तक हमारी Telegram चैनल नहीं ज्वाइन करी तो ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 4000 मेंबर्स यहाँ पर ऑलरेडी है। चैनल का नाम है Equialpha अंडरस्कोर स्टॉक्स। कुछ ना कुछ यूजफुल आपको यहाँ पर डेफिनेटली मिल जाएगा। अब बात करते हैं हमारे अगले स्टॉक की। अगला स्टॉक है maithan alloys। Maithan alloys की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मैं पहले ऑलरेडी जो भी ड्रॉइंग्स है वो हटा देता हूँ। अब अगर हम यहाँ पे देखें मंथली चार्ट पर तो ये सुपर बुलिश लगता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे भी हमको एक बहुत अच्छा बड़ा पैटर्न देखने को मिलता है। यहाँ पर हम इसका मंथली चार्ट देखें तो एक मंथली चार्ट पे clean cut cup and handle का ब्रेक हमें यहाँ पे देखने को मिला है। अब जब मंथली चार्ट पे ऐसे ब्रेकआउट्स होते हैं तो काफी पावरफुल हो सकते हैं, प्रोवाइडेड जो सेक्टर है ओवरऑल वो उनका फेवरेबल हो। और यहाँ पे ऐसा लगता है कि जो सेक्टर है वो तो भी फेवरेबल ही चल रहा है।
सो maithan alloys इस वजह से मुझे लॉन्ग टर्म चार्ट से बहुत अच्छा लगता है। अगर हम वीकली पे जाके देखें तो रिसेंटली में ही स्टॉक ने काफी अच्छा एक ब्रेकआउट दिया है और ब्रेकआउट जोन के आसपास अभी करंटली स्टॉक जो है वो कंसोलिडेट कर रहा है। तो यहाँ पे एक लो रिस्क एंट्री आप निकाल सकते हैं। इसके लिए मैं आपको स्टॉप लॉस नहीं बताऊंगा क्या रखना है, क्योंकि स्पून फीडिंग ओवरऑल इस चैनल का ऑब्जेक्टिव नहीं है। आप मुझे बताइए कि क्या हो सकता है maithan alloys का ओवरऑल प्राइस टारगेट और क्या इसमें करंटली आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं, वो भी मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए हम हमारे आखिरी स्टॉक के बारे में डिस्कस करते हैं। आखिरी स्टॉक का नाम है महाराष्ट्र सीमलेस। महाराष्ट्र सीमलेस का भी हम लॉन्ग टर्म चार्ट की बात करते हैं। सबसे पहले मंथली, जैसा कि मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, ज्यादा day trading 15 minutes, 1 hour, 2 hour time frame पे फोकस ना रखें। आप मंथली, वीकली, डेली पे काम करेंगे, बहुत पीसफुल काम होता है और बहुत अच्छे से ओवरऑल आपको रिवॉर्ड भी इसमें मिलते हैं। अगर हम ये देखें maithan alloys में तो यहाँ पे मल्टीपल रिजेक्शन है। पहला रिजेक्शन हमें यहाँ से अराउंड नवंबर 2010, दूसरा रिजेक्शन आपको यहाँ से दिखेगा 2018 में, और करंटली स्टॉक इसके आसपास ओवरऑल जो है वो कंसोलिडेट हो रहा है। यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम्स की बात करें तो ये जब कंसोलिडेट हो रहा है, वॉल्यूम्स फॉल कर रही है, जो कि एक पॉजिटिव साइन होता है। वोलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है कि जब प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन आए साथ ही में वॉल्यूम में भी कॉन्ट्रैक्शन आ जाए, और वैसा ही कुछ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब ये एक लंबा ब्रेकआउट रहेगा। स्टॉक देखे तो 2008 के बाद स्टॉक ने कुछ नहीं करा है। 554, 544 के प्राइस में तब था 2008 में, घूम फिर के ऊपर नीचे ऊपर नीचे चल रहा है और कुछ नहीं हो रहा है। ये पर्टिकुलर चैनल बनाओ, इस पर्टिकुलर चैनल में स्टॉक कंटिन्यूअसली ट्रेड कर रहा है और कुछ नहीं कर रहा है इतने सालों में। ये आपको एक लर्निंग और प्रोवाइड करता है कि जब स्टॉक्स और सेक्टर्स फेवरेबल नहीं हो तो उनको लॉन्ग टर्म होल्ड करके कुछ फायदा नहीं होता है। ऐसा स्टॉक जो आपको 10-10 साल में कुछ पैसा कमा के ना दे, क्या मतलब उस स्टॉक को होल्ड करने का, क्या मतलब उस स्टॉक को रखने का? क्या सोचते हैं आप ऐसे 10-10 साल के स्टॉक्स जो कि कहीं मूव नहीं कर रहे उसको होल्ड करने के बारे में? कमेंट में मुझे बताइएगा। तो <clears throat> यहाँ पर एक अच्छा लेवल का जो ब्रेकआउट होगा वो होगा 612। चलिए देखते हैं वीकली चार्ट्स पे क्या हो रहा है। वीकली चार्ट्स पे हम देखें तो यहाँ पर एक कॉन्ट्रैक्शन हमको क्लीन देखने को मिल रहा है। लास्ट 3 हफ्ते की बात करें तो प्राइस और ज्यादा टाइट होता है, ये एक पॉजिटिव साइन है। हम यहाँ पे वेट करेंगे ये पर्टिकुलर वीक की क्लोजिंग का। क्यों? क्योंकि बहुत मल्टीपल अटेम्प्ट स्टॉक ऑलरेडी दे चुका है, इसलिए यहाँ पे एक वीकली क्लोजिंग का वेट करना बहुत अच्छा है। अगर अगले हफ्ते में हमको यहाँ का ब्रेकआउट मिलता है तो आप पायलट पोजीशन ले सकते हैं जैसे ही प्राइस आगे बढ़ रहा है, और फुल पोजीशन आप वीकली क्लोजिंग के हिसाब से ले सकते हैं। इस तरीके से आप जो आपके रिस्क है वो मैनेज करके रखेंगे। स्टॉप लॉस जो है वो 10 वीक ईएमए के नीचे आप रख सकते हैं, क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन अच्छा है इसलिए मुझे नहीं लगता उसके नीचे वापस स्टॉक आना चाहिए।
कोई भी स्टॉक में आपको पहले ही बता दूं, आप अगर प्रीमेच्योर एंट्री कर रहे हैं, पहले ही खरीद रहे हैं, तो वो आपकी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि वहां पे आप एक्सेस रिस्क ले रहे हैं। साथ ही में आप अगर एक्सटेंडेड स्टॉक्स भी ले रहे हैं, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि फर्टिलाइजर स्टॉक्स एक्सटेंडेड है, पुल बैक का वेट करो। आज ही मार्केट में पुल बैक आया है, ओवरऑल करेक्शंस आया है, कभी भी आगे नहीं भागना चाहिए। उसके पहले का वीडियो अगर आपने टाटा पावर का नहीं देखा, वहां भी मैंने आपको यही चीज बोली थी कि प्राइस जो है वो एक्सटेंडेड हुआ है, ब्रेकआउट बहुत ज्यादा तेजी से हुआ है, थोड़ा वेट करो, प्राइस को पुल बैक होने दो। अगर आप बिल्कुल फोमो में जाके एक्सटेंडेड खरीदेंगे, आपका रिस्क बहुत बढ़ जाएगा। आपको इस तरीके की अगर लर्निंग चाहिए कंप्लीट, आपको फुल इन टू आउट स्ट्रेटेजी, किस तरीके से आपको हर चीज यूज करना है, आपको इन आउट एग्जिट होल्ड सब चीजें, तो आप Research Lab को एक्सप्लोर कर सकते हैं। और यहाँ पे लाइव आपको सारे ट्रेड भी मैं शेयर करता हूँ, साथ में पूरा लर्निंग कंटेंट भी जो रहता है, जैसे कि किस तरीके से आपको बाय करना है, किस तरीके से सेल करना है, ट्रेंड्स को कैसे एनालाइज करना है, वो सब भी यहाँ पे डिटेल में मैं शेयर करता हूँ। सारे सेशंस यहाँ पे अपलोडेड है, buy patterns, buy rules, basis screening, sell rules, base counting, fundamentals, portfolio constructions, time stop loss, ऐसे सारे कंसेप्ट्स यहाँ पे live sharing plus learning and earning के साथ में होते। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो steel सेक्टर के ऊपर? अगले कौन से सेक्टर के ऊपर आपको एनालिसिस चाहिए कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। Thank you for watching. C A Devang Maheshwari.